दो बड़ी फिल्मों की रिलीज डेट में बड़ा फेरबदल है दोस्तों। एक तरफ एसआरके के फैंस जो हैं काफी ज्यादा मायूस हैं और दूसरी तरफ इसके साथ एक और ही बड़ी खबर सामने आ रही है। चलिए बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का Bollywood Spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो हम सभी जानते हैं कि सेकेंड जून ये डेट जो है वो आउट कर दी गई थी एंड इसको फाइनल बताया जा रहा था कि इस दिन Jawan हमें देखने को मिल जाएगी। उसके साथ ही साथ खबरें ये सामने आ रही थी कि सेकेंड मई को हमें टीजर देखने को मिलेगा, लेकिन दोस्तों दोनों में से ऐसा लग रहा है कि एक भी चीज नहीं हुई, क्योंकि दो मई को ना तो हमें टीजर देखने को मिला और अब खबर ये है कि दो जून को फिल्म भी देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि फिल्म की रिलीज डेट पोस्टपोन कर दी गई है दोस्तों। और अब ये फिल्म दो जून के बजाय हमें उनतीस जून को देखने को मिलेगी और इसका जो सीधा सीधा असर है वो पड़ा है प्रभास की फिल्म adipurush पर। प्रभास जो कि सिक्सटीन्थ ऑफ जून को रिलीज होने वाली थी, अब ये फिल्म जो है दो जून को, यानी कि जब Jawan रिलीज होनी थी अब उस डेट पर दो जून को adipurush रिलीज होने वाली है। कुछ इस तरीके की खबरें सामने आ रही हैं एंड Jawan को लेकर कल से ही सोशल मीडिया पर खलबली मची हुई है। अब देखते हैं कि प्रोडक्शन हाउस की तरफ से या फिर शाहरुख खान की तरफ से कुछ बयान सामने आता है, क्योंकि इंतजार अभी तक उसी का हो रहा है। आप सभी को क्या है कहना कमेंट्स में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।